हेलो एवरीवन, ये वीडियो जो है वो CLASS 5 के स्टूडेंट्स के लिए है और CLASS 5 में आज हम लोग एसएसटी का चैप्टर थ्री करने वाले हैं, जिसका टाइटल है द क्लाइमेट. द क्लाइमेट का मतलब क्या होता है? जलवायु। कहते हैं क्या कि जब हम लोग जो हैं आपको कुछ समय के लिए, ठीक है, कुछ समय के लिए अपने वायुमंडल का जो ऑब्जर्वेशन होता है एज एन एवरेज ले लेते हैं, या फिर उस वहाँ का मौसम कैसा रह रहा है एक पीरियड ऑफ टाइम के लिए, तो उसका जो एवरेज कंडीशन होता है उसी को हम लोग क्लाइमेट यानी कि जलवायु कहते हैं। अगर जो है आपको किसी जगह की जलवा किसी जगह का मौसम जो है वो साल के कुछ महीनों तक एक ही जैसा रहता है, तो जैसे कि मान लीजिए कि हम लोग के यहाँ एक जैसे नवंबर से लेकर फरवरी तक ठंड पड़ती है, है ना, तो वो हो गया वेदर, ठीक। लेकिन वही जो है आप जैसे ही अप्रैल वगैरह आता है, अप्रैल से लेकर अगर आप जुलाई तक चले जाइए तो सिर्फ गर्मी पड़ती है, तो वो सिर्फ वेदर हुआ उतना समय का। लेकिन क्लाइमेट की अगर बात करें तो over the period of time पूरे साल का एवरेज मिला लीजिए, ठीक है, तो वो जो है उस जगह का क्या कहलाएगा, क्लाइमेट यानी कि जलवायु कहलाएगी। द क्लाइमेट जो है वो आपको जो जलवायु है वो हर जगह की वेरी करती है, एक जगह से दूसरी जगह अलग अलग होती है। The clim the change in climate is due to, यानी कि जो आपको क्लाइमेट में परिवर्तन होता है, जलवायु में परिवर्तन होता है, वो किन कारणों से होता है वो हम लोग देखते हैं। सबसे पहला कारण है डिस्टेंस फ्रॉम इक्वेटर, यानी कि भूमध्य रेखा से दूरी। द अमाउंट ऑफ हीट, देखिए जो सूरज होता है उसका हीट कितना किस एरिया में पड़ रहा है वो डिपेंड करता है इक्वेटर से डिस्टेंस पर। जाहिर सी बात है कि इक्वेटर के पास आपकी धरती क्या है, बल्ब्ड है, तो वहाँ पर हीट जो है वो डायरेक्टली पड़ता है। लेकिन वही जो है आपको जब दूसरे एरियाज़ में जाइएगा इक्वेटर से ऊपर या नीचे, तो सूरज की रेज जो है वहाँ पे स्लैंटिंग पड़ेंगी, तो वहाँ पर जो है थोड़ा सा कम आपको गर्मी पड़ता है। We can notice the rays of sun, यानी कि देखिए यहाँ पर दिखाया भी है कि देखिए इक्वेटर के पास बिल्कुल सीधा पड़ रहा है, देखिए ज़्यादा एरिया कवर नहीं करना पड़ा है, और वहीं जो है अगर आप ऊपर या नीचे जाते हो तो स्लैंटिंग रेज हो जा रही हैं। तो पोल्स के पास यही कारण है कि आपको ज़्यादा ठंड पड़ती है और इक्वेटर के पास जो है ज़्यादा गर्मी पड़ती है। तो जाहिर सी बात है कि इक्वेटर का क्या है, बहुत बड़ा रोल है हम लोगों के क्लाइमेट को इफेक्ट करने में। इसके अलावा दूसरा आपको फैक्टर है हीट जोन्स। देखिए जो आ, हर एरिया में कितना आपको हीट रिसीव होता है उसके बेसिस पर धरती को हम लोग तीन जोन्स में बांटते हैं, ठीक है। पहला होता है टॉरिड जोन, दूसरा होता है फ्रिजिड जोन और तीसरा होता है हम लोग का टेम्परेट जोन, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं टॉरिड जोन की। ये जो टॉरिड जोन है वो आपको कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच के जो आपको क्षेत्र है उसको हम लोग क्या कहते हैं, टॉरिड जोन कहते हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो है काफ़ी ज़्यादा गर्मी पड़ती है। जैसे देख लीजिए यहाँ पर क्या है, ये देखिए साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ और साढ़े तेईस डिग्री साउथ मकर रेखा और कर्क रेखा के बीच में क्या है, टॉरिड जोन है। अब हम लोग बात करते हैं टेम्परेट जोन की। तो जो एरिया आपको आर्कटिक सर्कल और आपको अंटार्कटिक सर्किल, ये दोनों तरफ से हटा दीजिए और ये जो आपको शुरू हो रहा है मकर रेखा और कर्क रेखा, तो उनके बीच की रेखा को हम लोग क्या कहते हैं, टेम्परेट जोन। ये टेम्परेट जोन जो है दोनों तरफ है, साउथ साउथ में भी और नॉर्थ में भी। तो नॉर्थ टेम्परेट जोन जो है वो कहाँ से कहाँ तक है, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ से साढ़े छियासठ डिग्री नॉर्थ, और साउथ टेम्परेट जोन जो है वो साढ़े तेईस डिग्री आपको साउथ से लेकर आपको साढ़े साढ़े छियासठ, साढ़े तेईस डिग्री साउथ से लेकर साढ़े छियासठ, sixty six and half degree south, sorry साढ़े छियासठ डिग्री साउथ तक ये फैला हुआ है टेम्परेट जोन। अब जो है हम लोग बात करते हैं <clears throat> सबसे लास्ट यानी कि हमारे फ्रिजिड जोन की। तो जो फ्रिजिड जोन है वो क्या होता है, आर्टिक और अंटार्कटिक सर्किल से डिफाइन होता है। ये जो सबसे आपको पिंक वाला जो सबसे बड़ा पार्ट दिख रहा है, सबसे पिंक वाला पार्ट देखिए साउथ में भी और नॉर्थ में भी देख लीजिए, साढ़े छियासठ डिग्री यानी कि जो आपको कर्क रेखा और मकर रेखा है ना, उसके आप पार चल जाइए साउथ में भी और नॉर्थ में भी, तो आपको क्या मिलेगा, केवल फ्रिजिड जोन मिलेगा। यहाँ पर जो है फ्रिजिड जोन में हमेशा बहुत ज़्यादा ठंड पड़ता है, हमेशा ये बर्फ़ से ढका हुआ रहता है और यही कारण है कि इसको फ्रिजिड जोन कहा जाता है। अब कहते हैं क्या कि इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जो जगह जो है, देखिए अब इक्वेटर के पास जो जगह है टॉरिड जोन, उसमें क्या है, बहुत ज़्यादा गर्मी है। वहीं जो है इक्वेटर से थोड़ा दूर हुए टेम्परेट जोन में गए तो आपको क्लाइमेट जो है वहाँ का मॉडरेट मिलने लगा, और इक्वेटर से ज़्यादा दूर हुए यानी कि फ्रिजिड जोन्स में गए तो वहाँ पर जो है हम लोग को क्या हो गया, ज़्यादा आपको सर्दी पड़ने लगी। यानी कि जैसे जैसे हम इक्वेटर से दूर भागते हैं वैसे वैसे जो है हम लोग को क्या होता है, गर्मी कम मिलने लगती है और वहाँ की जलवायु जो है प्रभावित होने लगती है। अब दूसरा इफ़ेक्ट है हम लोग का, दूसरा ज़रूरी फैक्टर है वो है सी लेवल से कितना हाइट पर हम लोग है। हाइट पर भी डिपेंड करता है क्लाइमेट। जैसे जैसे जो है आप ऊपर चले जाते हो, ऊपर बढ़ने लगते हो, वहाँ पर जो है आपको क्या मिलती है, ठंडी मिलने लगती है। जैसे कि ऊटी वगैरह जो जगह है वो ठंडी क्यों रहती है, क्योंकि वो ऊंचाई पर स्थित है, इक्वेटर से बहुत ज़्यादा दूर है और इसके अलावा ऊंचाई पर भी स्थित है। दिस इज़ ड्यू, ऐसा इसलिए है, वो इक्वेटर के तो हालाँकि मतलब पास ही है, ज़्यादा दूर नहीं है, लेकिन वो ऊंचाई पर स्थित होने के कारण क्या है, बहुत ज़्यादा ठंडी रहती है। वहीं अगर हम बात करें शिमला की, तो वहाँ पर भी जो है आपको विंटर में जाइए या समर में जाइए तो भी जो है आपको लोअर लैंड्स की अपेक्षा ठंडा मौसम ही मिलेगा। और वहीं अगर आप लोअर जगह पे चल जाइए, जैसे कि आपको पंजाब का लुधियाना हो गया, तो वहाँ पर जो है आपको गर्मी मिल जाएगी, क्योंकि वो जो अगर हम कंपेयर करने के देखिएगा ना तो इक्वेटर से अगर डिस्टेंस दिखेगा तो लुधियाना का भी वही है और शिमला का भी वही है, लेकिन लुधियाना गर्म रहता है और शिमला ठंडा रहता है। क्यों? क्योंकि शिमला जो है वो ऊंचाई पर स्थित है। ठीक है, तो यही आपको मेन है। देखिए शिमला जो है कितना ऊंचाई पर स्थित है सी लेवल से, 2150 मीटर, और लुधियाना केवल 250 मीटर है। यही कारण है कि वो शिमला ज़्यादा ठंडा रहता है। अब तीसरा जो फैक्टर है इंपॉर्टेंट वो है डिस्टेंस फ्रॉम द सी, यानी कि समुद्र से कितना दूरी पर है कोई जगह। तो देखिए जब आप जो है विंटर और समर के बीच में <clears throat> टेम्परेचर के डिफरेंस का बात करेंगे तो कई सारे ऐसे जगह होते हैं ना जहाँ पर कोई अंतर ही नहीं होता, यानी गर्मी और सर्दी सब में एक ही टेम्परेचर रहता है। और ये जगह कौन से होते हैं? जो आपके समुद्र के पास रहते हैं। वेरियस द प्लेसेस फार, वहीं जो है जो आपको तटीय क्षेत्र से दूर के जो जगह होते हैं वो आपको विंटर में क्या होते हैं, ठंडे रहते हैं, और जब आपको गर्मी का मौसम होता है तो वो गर्म रहते हैं। जैसे कि मुंबई या हैदराबाद का जो टेम्परेचर है वो समर और विंटर में, temperature of summer and winter is almost same. वहाँ पर जो है आपको विंटर और समर का जो टेम्परेचर है वो बिल्कुल सेम ही रहता है। क्यों? क्योंकि वो तटीय क्षेत्र हैं। वहीं अगर दिल्ली में अगर आप चल जाइए तो वहाँ पर गर्मी में गर्मी मिलेगा, सर्दी में सर्दी मिलेगा, क्योंकि वो तटीय क्षेत्र से दूर है। वी कैन, वही जो है आप कोलकाता और लखनऊ में भी जो है सेम डिफरेंस आप देख सकते हो। The air cover, the air over the land surface is influenced by the air above the sea. यानी कि देखिए क्या होता है कि जो <clears throat> भूमि के ऊपर की हवा होती है और जो समुद्र के ऊपर की हवा होती है वो क्या होती है, आपको एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड होती है। कैसे? तो देखिए जो आपको समुद्र होता है वो आपको जल्दी ठंडा, जल्दी गर्म होता है, ठीक। और तो जाहिर सी बात है कि समुद्र जल्दी गर्म होगा तो उसके ऊपर की हवा भी जल्दी गर्म होगी, और वहीं ज़मीन को जो है गर्म होने में समय लगता है। तो जब जो है दिन का समय होता है, जब सूरज की किरणें पड़ रही होती हैं, तो समुद्र तो जल्दी जल्दी गर्म हो गया, वहाँ की हवा भी गर्म हो गई, और आपको ज़मीन जो है वो आपको धीरे धीरे गर्म हो रहा है, तो इन इसकी हवा जो है, जो ज़मीन के पास की हवा है वो अपेक्षाकृत ठंडी है। तो क्या होगा कि जो गर्म हवा होती है, देखिएगा हमेशा भाप क्या होता है, ऊपर की तरफ उठता है ना, तो गर्म हवा जो है वो ऊपर की तरफ उठती है। और जब हवा वहाँ की ऊपर उठे, सॉरी, जब हवा वहाँ के ऊपर उठेगी तो वहाँ उसका जगह लेने के लिए जो है लैंड की तरफ की हवा जो कि ठंडी है वो उसका जगह लेने के लिए जाती है वहाँ पर, तो उसको हम लोग लैंड ब्रिज कहते हैं, ठीक है। और वहीं रात के समय क्या होता है, सॉरी सी ब्रिज कहते हैं। और लैंड रात के समय क्या होता है कि आपको समुंदर ज़्यादा जल्दी ठंडा भी हो जाता है और जो ज़मीन होता है वो आपको धीरे धीरे ठंडा होता है, तो यहाँ की हवा ऊपर उठने लगती है ज़मीन की तरफ की, और इसका जगह लेने के लिए समुद्र की तरफ से हवाएँ बहती हैं, तो उसको जो है हम लोग क्या कहते हैं, लैंड ब्रिज कहते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। अब इसके अलावा जो है आपको कहते हैं क्या कि डायरेक्शन ऑफ द विंड, इसके अलावा जो चौथा सबसे बड़ा फैक्टर है वो है कि हवा का जो आपको दिशा है वो कैसा है। तो जो आपको अलग अलग क्षेत्रों से हवाएं बहकर आती हैं वो क्या करते हैं, आपके टेम्परेचर को इफेक्ट करती हैं। और वाइल सम अगर कोल्ड एरिया से आपका हवाएं बह के आ रही हैं तो वहाँ का टेम्परेचर को वो गिरा देती हैं। द विंड कमिंग फ्रॉम, जो आपको सागर या फिर महासागर की तरफ से हवाएं आती हैं वो क्या करती हैं कि अपने साथ बादल ले आती हैं और बारिश करवाती हैं। पांचवा फैक्टर है ह्यूमिडिटी और रेन, यानी कि आर्द्रता और वर्षा। तो जो आपको हवा में अमाउंट ऑफ जो नमी मौजूद होती है, जो आपको नमी की मात्रा मौजूद होती है, उसी को हम लोग उस जगह का ह्यूमिडिटी कहते हैं। जो ह्यूमिडिटी होता है वो आपको डिपेंड करता है कि वो जगह कहाँ पर स्थित है, वहाँ की हवा कैसी है। The places near the sea, यानी कि जो आपको समुद्र के पास के जगह होते हैं वहाँ वो होते हैं ज़्यादा आर्द्र होते हैं।
और वहीं जो है जो दूर होते हैं वो आपको उतने आर्द्र नहीं होते हैं। The wind blowing from the sea to land bring a lot of moisture, यानी कि जो हवा बहती है समुद्र की तरफ से भूमि भूमि पर, तो वो क्या होती है कि अपने साथ बहुत ज़्यादा आर्द्रता लेकर आती है, जिसके कारण जो है भूमि का जो क्षेत्र होता है वो ठंडा होता है। The amount of rainfall from this wind and all its distribution have a great influence. और ये जो हवाएं आती हैं इनके कारण जो बारिश आता है, इनका जो है किसी भी जगह के क्लाइमेट पर बहुत बड़ा प्रभाव रहता है। The dry places have either very hot or a very cold climate while rainfall has a moderating effect on climate of that place. यानी कि जो सूखे जगह होते हैं ना, वो या तो बहुत गर्म होते हैं या बहुत ठंडे होते हैं, लेकिन हवा जो बारिश होती है उन दोनों जगहों पर उनका जो है वहाँ के क्लाइमेट पर बहुत बड़ा आपको प्रभाव होता है। अब हम बात करते हैं छठे सबसे बड़े फैक्टर यानी कि ओशन करेंट्स की, जो आपको महासागर में उठने वाली तरंगें होती हैं ना, वो भी आपको रिस्पॉन्सिबल होती हैं। There are warm and cold currents. देखिए ओशन और महासागर में जो है हमेशा आपको ठंडी और गर्म तरंगें उठते रहती हैं। They most they mostly affect the climate, यानी कि ये जो है ज़्यादातर इफेक्ट करती हैं जो आपको तटीय क्षेत्र होते हैं ना वहाँ के जलवायु को। When eastern Europe is experiencing, कभी कभी ऐसा होता है देखिए कि जब आपको वेस्टर्न यूरोप यानी कि पश्चिमी जो यूरोप है वहाँ पर फ्रीजिंग टेम्परेचर होता है, बहुत ठंड होता है, वहीं जो है warm water of the Gulf Stream brings a lot of relief to the people. तब वहाँ पर गल्फ की खाड़ी है तो वहाँ पर जो है ना आपको शुष्क पानी का करंट उठता है, लहर उठती है, जो कि वहाँ के लोगों के लिए एक रिलीफ बनकर आता है, ठंड से बचाव करता है। द कूल करंट रिड्यूसेस, और वहीं जो है जब आपको कूल करंट उठता है टॉरिड जोन में तो उससे जो है वहाँ की टेम्परेचर कम होता है और लोगों को राहत मिलती है। अब आप लोग इसका एक्सरसाइज कर लीजिए, हम हिंट कर दे रहे हैं। On the basis of heat received, इसको जो है आप थ्री के आगे टिक कर लीजिए। The wind coming from hot areas bring dash temperature. Hot area से आने वाली टेम्परे हवाएं क्या करेंगे, आपको हाई टेम्परेचर ले आएंगे, हाई के आगे टिक कर लीजिए। Warm and cold currents in the seas and ocean, both के आगे टिक कर लीजिए। Mumbai is dash in the, इसमें आप कूलर कर लीजिए। Ludhiana is only two fifty, two fifty metre के आगे टिक कर लीजिए। फिल इन द ब्लैंक्स कर लीजिए, इस बॉक्स में से देखकर भरना है। The area near the poles are frigid zone, क्या फ्रिजिड जोन भर लीजिए फर्स्ट वाला में। The area with moderate climate is temperate zone, क्या टेम्परेट जोन भर लीजिए इसमें। The hottest part of the earth is, इसमें आप टॉरिड जोन भर लीजिए। The moisture in the air is called humidity भर लीजिए चौथे वाले में। Places near the sea have a dash climate, तो इसमें जो है आप मॉडरेट भर लीजिए। As we produces, as as we proceed toward the pole from the equator the temperature goes decreasing भर लीजिए इसमें। अब जो है आप ट्रू फॉल्स कर लीजिए। Water weather always remains the same, इसमें आप फॉल्स कर लीजिए। The rays of the sun fall directly on the equator, इसमें आप ट्रू कर लीजिए। The temperature increases with height above the sea level, नहीं ये गलत है, इसमें आप फॉल्स कर लीजिए। The frigid zone is very hot, ये भी फॉल्स है। Places near the sea coast have a moderate temperature, ये ट्रू है।
मैच द फॉलोइंग कर लीजिए, मॉइस्चर को आप ह्यूमिडिटी से मिला लीजिए, शिमला को आप 2150 मीटर से मिला लीजिए, सी कोस्ट को जो है आप मॉडरेट क्लाइमेट से मिला लीजिए, लुधियाना को आप 250 मीटर से मिला लीजिए और इक्वेटर को आप हॉट क्लाइमेट से मिला लीजिए। इस सारे एक्सरसाइज को आप सभी को कंप्लीट करना है और इसके अलावा इस चैप्टर को बार बार रीडिंग भी डालना है। रहने देते हैं आज के लिए इतना ही। Thank you very much.